भारतीय जनता पार्टी के बिहार में सतहत्तर विधायक हैं। पार्टी अब बिहार में नंबर वन हो गई है, इसलिए अब भारतीय जनता पार्टी का मुख्यमंत्री बिहार में बनना चाहिए। ये मोटामाटी भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का बयान है और उम्मीद ये की जा रही है कि बीजेपी और जेडीयू में इस बात की आपसी सहमति भी बन चुकी है कि अब मुख्यमंत्री भाजपा का बनना चाहिए। और ऐसे में बिहार के तकरीबन दो दशक से भी मुख्यमंत्री लगभग बने हुए नीतीश कुमार के केंद्र में जाने की संभावनाओं पर बात की जा रही है और इसके लिए भाजपा उनको चार धाम की यात्रा करवा सकती है। चार धाम मने यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ नहीं, बल्कि राजनीति के चार धाम, जिनमें से तीन धाम नीतीश जी घूम चुके हैं, चौथा धाम यानी राज्यसभा बचा हुआ है, तो नीतीश जी वहां जा सकते हैं। अब सबसे पहली बड़ी बात है कि नीतीश कुमार जैसे राजनेता के लिए अपना बिहार छोड़ देना बहुत मुश्किल फैसला होगा और एक तरीके से अपनी राजनीतिक जमीन को समाप्त करना होगा। बीते दो दशकों से बिहार और बिहार की राजनीति नीतीश जी के ही इर्द गिर्द घूम रही है, लेकिन अब लग रहा है कि प्रवास का समय आ गया है और इस प्रवास का मुहूर्त एमएलसी और बोचहा उपचुनाव के बाद का बताया जा रहा है। तो क्या सच में अब नीतीश कुमार केंद्र में चले जाएंगे? साथ ही में एक दबा दबा सा समीकरण है कि वो पीएम मटेरियल वाला कि क्या नीतीश कुमार भाजपा के खिलाफ जाकर के पीएम पद की दावेदारी आजमाएंगे। हालांकि इस पर कुछ वक्त पहले बात होती तो जरूर दम नजर आता, लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में नरेंद्र मोदी से नीतीश कुमार की मुलाकात हुई उसके बाद ये तमाम समीकरण मध्यम नजर आ रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार के केंद्र में जाने की अभी भी मजबूती से आवाजें सुनाई दे रही हैं। तो आइए समझते हैं क्या कह रहे हैं समीकरण। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और ये है Janta Junction Show. तो सबसे पहले बात यही कि नीतीश जी का क्या होगा। देखिए, एक बात पहले साफ कर दी जाए कि नीतीश जी कह चुके हैं कि केंद्र वगैरह में जाने का उनका कोई व्यक्तिगत इच्छा नहीं है। बात अब इसके आधार पर करेंगे, जो आधार हमारा होगा वो ये होगा कि राजनीतिक गलियारों की चर्चा जो चल रही है और राजनीतिक पंडित जो हैं उनकी अपनी भविष्यवाणियां जो हैं। चर्चा यह है कि अप्रैल में कुछ होने वाला है। वैसे आज एक अप्रैल है और आज दुनिया के कुछ इलाकों में अप्रैल फूल होता है। खैर, लोगों का मानना है कि नीतीश कुमार अब बिहार छोड़ करके केंद्र में जा सकते हैं और नीतीश कुमार को राज्यसभा सांसद बनाया जा सकता है और इस तरीके से पहली बार नीतीश कुमार राज्यसभा के सांसद भी बनेंगे और साथ ही साथ उनको वहीं से उपराष्ट्रपति भी बनाया जा सकता है, जिसके बदले वो बिहार में भाजपा को सीएम की कुर्सी दे देंगे। इसके अलावा चर्चा यह भी है कि नीतीश कुमार के राजनीतिक अनुभव और जिस तरीके से नीतीश कुमार चीजों को बैलेंस करके चले आ रहे हैं, उस लिहाज से उनको कोई भारी भरकम मंत्रालय भी दिया जा सकता है, जिससे कि पहला तो बिहार सज जाएगा और साथ ही साथ बिहार में भाजपा का मुख्यमंत्री बन जाएगा, वो भी पहली बार। इसके अलावा बात यह कि अगर बिहार को छोड़ करके नीतीश कुमार केंद्र में जाते हैं तो उनका उत्तराधिकारी कौन होगा। तो सबसे पहली बात यही है कि अगला मुख्यमंत्री भाजपा से रहने वाला है, यह दावा लगातार किया जा रहा है। और जेडीयू नीतीश कुमार के बाद, जेडीयू की तरफ से जो है नीतीश कुमार के बाद इस गठबंधन को संभाल पाए ऐसा कोई नेता भी नजर में नहीं आता है। तो फिलहाल की तस्वीर के मुताबिक केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय का नाम सबसे आगे चल रहा है। नित्यानंद राय भाजपा से आते हैं, जातीय समीकरण उनके साथ चलता है, जाति से वो यादव हैं और आरजेडी के कोर वोट बैंक में भाजपा के लिए सेंध लगा सकते हैं। और जातिगत समीकरण साधना इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के लिए सबसे जरूरी है, क्योंकि एक तरफ जो आरजेडी और तेजस्वी यादव हैं, जो अब यादव पार्टी से सभी की पार्टी बनने की तरफ बढ़ रहे हैं। तेजस्वी यादव कई बार इस बात को दोहरा चुके हैं कि सारी सीटें अगर यादवों को ही दे देंगे तो बाकी समाज का प्रतिनिधित्व कैसे किया जाएगा, जिसका मतलब है कि तेजस्वी यादव की नजर भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू के वोट बैंक पर है। ऐसे में भाजपा की भी तैयारी है कि आरजेडी अगर एक तरीके से सभी की पार्टी बनती है और यादवों के अलावा भी लोगों को टिकट बड़ी संख्या में दिया जाता है तो जरूर यादव भी जो वोट होगा वो आरजेडी का वोट होगा, वो छिटकेगा और उसको भाजपा अपने हिस्से में लाने की तैयारी कर रही है। और इसके अलावा केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय की करीबी भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व से भी काफी ज्यादा है, जिसकी वजह से उनको रेस में सबसे आगे माना जा रहा है। इसके अलावा एक और नाम चर्चा में है, नाम है बिहार के वर्तमान मुख्य उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद का। पिछड़े समाज से आते हैं और वर्तमान में बिहार में भाजपा के सबसे सक्रिय बड़े नेताओं में से एक है। जातीय समीकरण उनके साथ भी बैठ रहा है तो मौका उनको भी मिल सकता है। बिहार में सक्रिय होना उनका प्लस पॉइंट रह सकता है। इसके अलावा एक और नाम है, नाम है सम्राट चौधरी का, कहीं कहीं सुनाई दे रहा है, जाति से कुशवाहा है। और यहां पर जो जाति का नाम हम बार बार इसलिए ले रहे हैं क्योंकि तमाम समीकरणों में आगे रहने के बावजूद भी बिहार में कई लोगों का ऊंट आखिरकार जाति के करवट ही बैठता है। खैर, केंद्रीय नेतृत्व के काफी करीब हैं चौधरी जी और इसके अलावा राजनीतिक पंडित इनकी कुंडली को भी मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए उपयुक्त और उपयोगी मान रहे हैं। हालांकि बाकी दोनों से ये तनिक भर पीछे हैं। बाकी उप मुख्यमंत्री वाली जो बात है और मुख्यमंत्री में अगर जो कुछ बचा खुचा रह गया है उसे अगर आसानी से समझना है तो आगे आपको मोहित जी समझा देंगे। ओवर टू मोहित जी।
भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अगर मुख्यमंत्री पद को लेकर चर्चा करें कि किन नामों की चर्चा तेज है, तो उसमें तारकिशोर प्रसाद हुए जो अभी मुख्यमंत्री हैं, नित्यानंद राय हुए, सम्राट चौधरी हुए जो अभी मंत्री हैं। लेकिन इन तीनों में नित्यानंद राय को लेकर सबसे ज्यादा चर्चा है। अब नित्यानंद राय को लेकर चर्चा क्यों है? तो नित्यानंद राय सबसे पहले कि ओबीसी से ताल्लुक रखते हैं और दूसरी बात कि यादव जाति से ताल्लुक रखते हैं। और हमें उत्तर प्रदेश में भूलना नहीं चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी ने सालों तक मेहनत करके एक बड़े यादव वोटरों को अपनी तरफ लुभा लिया है, मतलब कि अपनी तरफ काट लिया है। और बिहार में नित्यानंद राय के सहारे शायद भारतीय जनता पार्टी इस कोशिश में लग सकती है। और अगर ऐसा कुछ होता है तो इसका सीधा सीधा नुकसान जो होगा राष्ट्रीय जनता दल को होगा। दूसरा, नित्यानंद राय अगर मुख्यमंत्री बनते हैं तो यादव होने के साथ साथ पिछड़ी जाति का जो वोट बैंक होगा वो भी उनके पीछे रहेगा। मतलब कि भारतीय जनता पार्टी यह भी दिखाएगी कि नित्यानंद राय यादव नेताओं के साथ साथ पिछड़ी जाति से भी आते हैं, तो उन्होंने उनका भी सम्मान किया है। इसके अलावा अगर हम तारकिशोर प्रसाद की बात करें तो तारकिशोर प्रसाद भी पिछड़ी जाति से ताल्लुक रखते हैं। और अगर आप गौर करेंगे तो चाहे सम्राट चौधरी हो, तारकिशोर प्रसाद हो, नित्यानंद राय हो, यानी कि तीनों नाम जो मुख्यमंत्री पद के लिए भाजपा की तरफ से चर्चा में चल रहे हैं वो तीनों पिछड़ी जाति से ही ताल्लुक रखते हैं। इसमें स्वर्ण जाति का कोई नहीं है। मतलब कि भाजपा एक बात तो साफ है कि अगर दाव लगाएगी भी भविष्य में तो ऐसा लग रहा है कि वो पिछड़ी जाति के भरोसे ही आगे के लिए अपना राजनीतिक जो भविष्य होगा वो तय करने के बारे में सोच रही है। दूसरा, अगर हम अगर हम उप मुख्यमंत्री के पद को लेकर बात करें तो कहा जा रहा है कि जो दो पद अभी भाजपा के पास है उप मुख्यमंत्री के, वो जदयू के खाते में चला जाएगा। और इस लिहाज से कहा जा रहा है कि जो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं ललन सिंह, उनका उप मुख्यमंत्री बनना लगभग तय है। अगर नीतीश कुमार यहां से राज्य से बाहर जाते हैं तब वैसी स्थिति में। अब ऐसा क्यों तय माना जा रहा है, तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि केंद्र में ललन सिंह को जाना था, उनको मंत्री बनाया जाना था, लेकिन परिस्थितियां बदल गई। जो ललन सिंह है वो केंद्र में नहीं गए, इनकी जगह पर आरसीपी सिंह पहुंच गए। और अब कहा जा रहा है कि अगर राज्य में मौका मिलेगा तब नीतीश कुमार बेशक ललन सिंह को उप मुख्यमंत्री बनाएंगे। दूसरा, अगर हम भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बात करें तो ललन सिंह अगर उप मुख्यमंत्री बनते हैं तो भाजपा के लिए भी थोड़ी राहत होगी, क्योंकि ललन सिंह भूमिहार जाति से ताल्लुक रखते हैं और इस लिहाज से भाजपा का जो मुख्यमंत्री होगा, भाजपा अगर सरकार चलाती है तब उसके पास ये दिखाने के लिए होगा कि हमने अगड़ी जाति से ताल्लुक रखने वाले नेताओं को भी सम्मान दिया है। दूसरा नाम विजय चौधरी का चल रहा है, जो मौजूदा समय में शिक्षा मंत्री हैं और विजय चौधरी भी इसी भूमिहार जाति से ताल्लुक रखते हैं। मतलब कि उप मुख्यमंत्री के पद को लेकर माना जा रहा है कि जो एक उप मुख्यमंत्री का पद होगा उसमें किसी अगड़ी जाति के नेता को जरूर फिट किया जाएगा, क्योंकि जातीय समीकरण को साधना है। भाजपा की तरफ से तो यह लगभग तय है कि चाहे नित्यानंद राय बने, चाहे तारकिशोर प्रसाद बने, या फिर सम्राट चौधरी बने, या फिर कोई अन्य नेता सामने आए तो पिछड़ी जाति से ही होगा जो मुख्यमंत्री बनेगा। तो उप मुख्यमंत्री के पद को लेकर है कि यहां पर अगड़ी जाति को एक सीट दिया जा सकता है। श्रवण कुमार को भी लेकर चर्चा है कि श्रवण कुमार नीतीश कुमार जी के करीबी हैं और श्रवण कुमार जी ने यह भी कहा था मीडिया में बातचीत करते हुए कि अगर नीतीश कुमार की इच्छा है कि वे राज्य से बाहर जाएं तो वे जा सकते हैं। मतलब कि श्रवण कुमार भी राज्य में मुख्य जो उप मुख्यमंत्री का पद है उस पर बैठ सकते हैं। और श्रवण कुमार को बैठाकर होगा यह कि जो नीतीश कुमार जी का जो अपना वोट बैंक है, जो उनकी अपनी जाति का है, वो अगर राज्य से बाहर भी जाते हैं तब वो वोट बैंक श्रवण कुमार के फेस के सहारे फिर से जदयू और भाजपा का जो गठबंधन होगा राज्य में उसके हिस्से में रह जाएगा। अब कुल मिलाकर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के पद को लेकर जातीय समीकरण को ध्यान में लेकर मीडिया में यह सब कुछ चर्चा चल रही है।
बाकी बिहार का राजनीतिक भविष्य क्या होगा उसे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर यह समीकरण सही साबित होता है तो संभवतः एक पार्टी से दूसरी पार्टी को जब चुनाव नहीं हो रहा है बल्कि चलती हुई सरकार में सीएम को कुर्सी का जो हस्तांतरण है वो सबसे शांतिपूर्ण हस्तांतरण बिहार में अब होने वाला है। बाकी नीतीश कुमार बहुत बड़े राजनेता हैं, तो जो कुछ भी होगा वो अप्रतिम होगा। नजर लगातार हम भी बनाए रखे हैं, आप भी बनाए रखिए। बाकी बड़ी खबर में इतना ही, बढ़ चलते हैं इन शॉर्ट्स की तरफ।
पहला इन शॉर्ट देश और विदेश मिला करके है। रूस यूक्रेन जंग के बीच रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव आज नई दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात की। उन्होंने उनकी दो दिवसीय यात्रा है और कूटनीतिक और यूक्रेन के जंग के लिहाज से सर्गेई की जो यात्रा है वो भारत और रूस दोनों के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। उनकी इस यात्रा पर अमेरिका समेत कई यूरोपीय देश भी नजर टिकाए हुए हैं। इस दौरान रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने कहा कि हमारे राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री मोदी को शुभकामनाएं भेजी हैं। उन्होंने आगे कहा कि हम भारत की सराहना करते हैं कि यूक्रेन मुद्दे पर भारत एक तरफा दबाव में ना आकर के पूरी सूझबूझ के साथ आगे बढ़ रहा है। इसके अलावा एक खबर महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार का मुद्दा एक बार फिर से गरमाने वाला है। सीबीआई आज पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख, बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाजे और कुंदन शिंदे को अपनी हिरासत में ले चुकी है। उनके, उनके साथ भ्रष्टाचार के मामले में पूछताछ की जाएगी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने उद्धव ठाकरे सरकार को झटका दिया है। देशमुख से जुड़े भ्रष्टाचार मामले की जांच के लिए एसआईटी बनाने की उस या, उनकी याचिका को खारिज कर दिया गया है। इसके अलावा खबर दिल्ली से। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर हुए हिंसक प्रदर्शन और तोड़फोड़ मामले की सुनवाई करते हुए उच्च न्यायालय ने दिल्ली पुलिस से जवाब मांगा है। अदालत ने दिल्ली पुलिस से एक दो हफ्ते के भीतर सील बंद लिफाफे में जो भी स्थिति रही उसकी रिपोर्ट पेश करने के आदेश दिए हैं। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस से पूरी घटना का सीसीटीवी फुटेज भी संरक्षित करने को कहा है। इसके अलावा एक खबर बिहार से। पटना नगर निगम क्षेत्र के साथ ही दानापुर, फुलवारी, खगौल, दीघा और पटना सिटी में आज से डीजल वाले ऑटो और बस नहीं चलेंगे। करीब 12,000 डीजल ऑटो और 250 डीजल बसों का परिचालन आज से बंद हो जाएगा। रोक के बावजूद डीजल गाड़ी चलाने वालों को पकड़ने के लिए टीमें बना दी गई हैं। बोरिंग रोड चौराहा, गांधी मैदान, पटना जंक्शन, सगुना मोड़, दानापुर स्टेशन, पटना सहित अन्य चौक चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस और परिवहन विभाग के अधिकारी जांच करेंगे और जो गाड़ियां बिना अनुमति के चल रही होंगी उनको पकड़ा जाएगा, जुर्माना वगैरह लगाया जाएगा और गाड़ियों को सील किया जाएगा। इन शॉर्ट्स में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले हिस्से की तरफ, जो है आज का कानून। बॉम्बे हाई कोर्ट ने नांदेड़ दीवानी अदालत के दो आदेशों को बरकरार रखने का आदेश दिया है, जिसमें शिक्षक के रूप में कार्यरत एक पत्नी को अपने पति को तीन हजार रुपए भरण पोषण देने का निर्देश दिया गया था। साथ ही कोर्ट ने अगस्त 2017 से पत्नी के द्वारा पति को भरण पोषण ना देने के कारण उस महिला की तनख्वाह से पांच हजार रुपए काटने का आदेश भी दिया है। जस्टिस भारती डांगेर ने पत्नी की इस दलील को खारिज कर दिया कि जो दंपत्ति की 23 साल पुरानी शादी 2015 में तलाक की डिग्री के बाद समाप्त हो गई थी, इसलिए पति अब मासिक भरण पोषण की मांग नहीं कर सकता है। इस दलील को खारिज कर दिया। अदालत ने हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 24 और 25 पर भरोसा करते हुए कहा कि जरूरतमंद पत्नी या पति उनको अंतरिम या अस्थायी गुजारा भत्ता का दावा करने का दोनों का अधिकार दिया जाता है, जहां वैवाहिक अधिकारों की बहाली या तलाक की एक डिग्री को पारित किया गया है। पीठ ने आखिर में कहा कि दीवानी न्यायाधीश ने धारा 24 के तहत अंतरिम भरण पोषण की याचिका पर सही ढंग से विचार किया और आमतौर पर ऐसा होता भी है कि जो निचली अदालतें होती हैं वो ऐसे मामलों में अक्सर एक पूर्वाग्रह से भरा हुआ फैसला देती है, जबकि इसमें ऐसा नहीं हुआ है, इसलिए कोर्ट ने उसकी तारीफ भी करी है।
आज के कानून के हिस्से में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के आखिरी हिस्से की तरफ, जो है नसीहत। नसीहत नेल्सन मंडेला की तरफ से है। वो कहते हैं, जीवन को ऐसे जियो कि जैसे कोई देख नहीं रहा हो और अपने आप को व्यक्त ऐसे करो कि जैसे हर कोई सुन रहा हो। खास तौर पर यह सोशल मीडिया वालों के लिए है। सोशल मीडिया पर लोग अक्सर कई मुद्दों पर अपनी राय रखने के लिए भीरू हो जाते हैं, बोलने से बचते हैं, जबकि उनके पास और भी जो जनता है उनसे बेहतर ख्याल होते हैं या फिर कुछ अच्छे ख्याल होते हैं, तो उसको व्यक्त करिए। जमाने को आपकी जरूरत है, इस चीज को महसूस करिए। बाकी आपकी क्या राय है खबरों को लेकर के और राय अपनी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और साथ ही साथ इस कार्यक्रम को साझा कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Janta Junction Show में फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप Janta Junction Show देख रहे थे। कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश थे। शुक्रिया।